हेलो छात्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel today's study classes में। छात्रों, आज हम एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा 7 विषय विज्ञान का अध्याय नंबर 7 करेंगे, जिसका नाम है jantuo aur padap me parivahan। इस अध्याय में लर्निंग आउटकम 706, 707, 708 और 709 समाहित है। तो चलिए छात्रों, इस अध्याय के प्रश्नोत्तर करते हैं। छात्रों, यहाँ पर एक मानव हृदय चित्र दिया है, ठीक है। इसमें आपको यहाँ पर नाम लिखना है, महाशिरा, दायां आलिंद, ठीक है, महाधमनी, फुसफुस धमनी, फुसफुस सिरा, बायां आलिंद, बायां निलय और ये दायां निलय, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर आप इनके नाम लिख सकते हो। रिक्त स्थानों की पूर्ति दिए गए विकल्पों में से चुनकर कीजिए। लाल रक्त कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन आएगा नामक लाल रंग का वर्णन होता है, ठीक है, इसमें आएगा हीमोग्लोबिन। दूसरा, प्रति मिनट स्पंदों की संख्या स्पंदन दर कहलाती है। तीसरा है, हृदय और रक्त वाहिनियां मिलकर परिसंचरण तंत्र बनाते हैं। चौथा है, चिकित्सक आपके हृदय स्पंदन को मापने के लिए स्टेथोस्कोप नामक यंत्र उपयोग करते हैं। पांचवा है, पादपों में जल और पोषक तत्वों के परिवहन के लिए विशेष वाहिनियां होती हैं जो संवहन ऊतक कहलाती हैं। निम्नलिखित विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखो। पहला प्रश्न दिया है, श्वेत रक्त कणिकाओं का क्या कार्य है? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, रोगाणुओं के खिलाफ लड़कर रोगों को ठीक करना। प्रश्न नंबर 2 है, पादप मृदा से अवशोषित करते हैं। इसका उत्तर होगा छात्रों ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी, ये दोनों। प्रश्न नंबर 3, शरीर में से अपशिष्ट पदार्थों का बाहर निकालने का प्रक्रम कहलाता है। उत्तर है इसका ऑप्शन नंबर ए, उत्सर्जन। प्रश्न नंबर 4 है, मानव उत्सर्जन तंत्र मिलकर बना है। इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, मूत्र वाहिनियां, वक्र, मूत्राशय एवं मूत्र मार्ग से। प्रश्न नंबर 5 है, मछली जैसे जलीय जीव अपना अपशिष्ट किस गैस के रूप में उत्सर्जित करते हैं? इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, अमोनिया। अगला प्रश्न करते हैं, अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर 1, परिसंचरण तंत्र किन अंगों से मिलकर बना है? उत्तर है, परिसंचरण तंत्र हृदय और रक्त वाहिकाओं से मिलकर बना होता है। प्रश्न नंबर 2 है, पौधों में पाए जाने वाले संवहन ऊतक जाइलम तथा फ्लोएम का क्या कार्य है?
उत्तर है, जाइलम जड़ से पत्तियों तथा अन्य भागों में जल तथा खनिज लवण परिवाहित करते हैं। फ्लोएम भोज्य पदार्थों को घुली अवस्था में पत्तियों से पादप के दूसरे हिस्सों तक परिवाहित करता है। प्रश्न नंबर तीन है, डायलिसिस किसे कहते हैं? उत्तर है, कभी-कभी किसी व्यक्ति के वृक्क काम करना बंद कर देता है। ऐसे व्यक्ति को अधिक दिनों तक जीवित रहने के लिए कृत्रिम वृक्क द्वारा रक्त को नियमित रूप से छानकर अपशिष्ट पदार्थों को हटा दिया जाता है। यह क्रिया डायलिसिस कहलाती है। प्रश्न नंबर चार, शरीर द्वारा अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन करना क्यों आवश्यक है? उत्तर है, क्योंकि जब हमारी कोशिकाएं अपना कार्य करती हैं तो कुछ अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न होते हैं। ये हमारे शरीर के विषैले होते हैं, इसलिए इन्हें शरीर से बाहर निकालना आवश्यक होता है। प्रश्न नंबर पाँच, गर्मी के दिनों में पसीना अधिक निकलने पर कपड़ों पर सफ़ेद धब्बे क्यों बन जाते हैं? उत्तर है, पसीने में जल और लवण होते हैं। जब गर्मियों के दिनों में पसीना आता है तो शरीर पर पहने कपड़े पसीने से गीले हो जाते हैं, परंतु जब यह सूख जाता है तो कपड़ों पर लवण शेष रह जाता है तो ये धब्बों के रूप में दिखाई देते हैं। अब करेंगे छात्रों हम लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर छः, रक्त क्या है? रक्त में पाए जाने वाले प्रमुख घटकों के नाम लिखिए। उत्तर है, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। यह लाल रंग का गाढ़ा क्षारीय तरल पदार्थ है जो हृदय तथा रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होता है। रक्त के प्रमुख घटक हैं प्लाज्मा, लाल रक्त कोशिकाएं, सफ़ेद रक्त कोशिकाएं, प्लेटलेट्स। अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर सात, बूझो यह जानना चाहता है कि क्या स्पंजन एवं हाइड्रा जैसे जीवों में रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? उत्तर है, स्पंजन एवं हाइड्रा जैसे जीवों में रक्त परिसंचरण तंत्र नहीं होता है। जिस पानी में वे रहते हैं वह उनके शरीर को भोजन और ऑक्सीजन प्रदान करता है। पानी से बाहर निकलते समय अपशिष्ट पदार्थ और कार्बन डाइऑक्साइड अपने साथ ले जाता है। प्रश्न नंबर आठ है, श्वेत रक्त कणिकाओं को सैनिक कहते हैं क्यों? उत्तर है, क्योंकि श्वेत रक्त कणिकाएं हमारे शरीर के रोगाणुओं को नष्ट करती है, इसी कारण इन्हें सैनिक कहते हैं।
प्रश्न नंबर नौ है, स्पंदन दर किसे कहते हैं? किसी स्वस्थ वयस्क व्यक्ति की स्पंदन दर प्रति मिनट कितनी होती है? उत्तर है, किसी व्यक्ति में प्रति मिनट हो रहे स्पंदों की संख्या स्पंदन दर कहते हैं। किसी स्वस्थ व्यक्ति की स्पंदन दर बहत्तर से अस्सी स्पंदन प्रति मिनट होती है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर दस, मानव हृदय में उपस्थित वह कौन सी संरचना है जो ऑक्सीजन युक्त रक्त को कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त से मिलने नहीं देता? उत्तर है, मानव हृदय में उपस्थित आलिंद और निलय के कारण ऑक्सीजन युक्त रक्त को कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त से मिलने नहीं देता है। प्रश्न नंबर ग्यारह है, पहला है, धमनी तथा शिरा को परिभाषित कीजिए एवं उसके कार्य लिखिए। उत्तर है, धमनी और शिरा दोनों में ही रक्त प्रवाहित होता है, पर धमनी का मुख्य कार्य है हृदय से शुद्ध रक्त ले जाकर शरीर के विभिन्न अंगों में पहुंचाना, जबकि शिराओं का मुख्य कार्य है शरीर के अंगों से अशुद्ध रक्त हृदय तक लाना। ठीक है, अगला प्रश्न करते हैं। दूसरा है, धमनी की दीवारें मोटी एवं प्रत्यास्थ होती हैं, क्यों? उत्तर है, हृदय से स्पंदन के फलस्वरूप रुधिर एक एक कर तथा अत्यधिक दाब के कारण धमनियों में से होकर बहता है। इस दाब को सहन करने के लिए धमनियों की दीवार शिराओं की दीवार की अपेक्षा अधिक मोटी एवं लचीली होती है। प्रश्न नंबर बारह, स्टेथोस्कोप का चित्र बनाइए एवं उसके कार्य को लिखिए। छात्रों, आप इस प्रकार से यहाँ पर स्टेथोस्कोप का चित्र बना सकते हो, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ठीक है। और इसका उत्तर है, स्टेथोस्कोप रोगी के रक्त संचार की दशा का परीक्षण करने का उपकरण होता है। ठीक है, अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर तेरह है, इसका पहला प्रश्न है, परिसंचरण तंत्र की व्यवस्था का नामांकित चित्र बनाइए एवं वर्णन कीजिए। छात्रों, आपको स्क्रीन पर यहाँ पर एक चित्र दिख रहा होगा, इसका चित्र आप अपनी बुक में इस प्रकार से बना सकते हो, ठीक है, और उनके इस प्रकार से नाम भी लिख सकते हो। ठीक है, अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर चौदह है, पहेली खेलते समय गिर गई, उसके हाथ से रक्त बहने लगा, कुछ समय पश्चात रक्त का बहना बंद हो गया। यह सब बूझो ने देखा। बूझो के प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, रक्त का रंग लाल क्यों दिखाई देता है? उत्तर है, हीमोग्लोबिन के कारण रक्त का रंग लाल दिखाई देता है।
दूसरा प्रश्न है, रक्त का थक्का जमने में कौन सी कोशिकाएं सहायक है? उत्तर है, रक्त का थक्का जमने में पट्टिकाणु यानी प्लेटलेट्स कोशिकाएं सहायक हैं। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह है, मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। छात्रों, यहाँ पर आपको मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र दिख रहा होगा। आप अपनी पुस्तक में इस प्रकार से ये चित्र बना लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न नंबर सोलह है, मानव उत्सर्जन तंत्र द्वारा उत्सर्जित होने वाले अपशिष्ट उत्पादों के नाम एवं प्रतिशत लिखिए। उत्तर है, प्रत्येक व्यक्ति एक दिन में लगभग एक से एक दशमलव आठ लीटर मूत्र विसर्जित करता है, जिसमें पंचानवे प्रतिशत जल, दो दशमलव पाँच प्रतिशत यूरिया और दो दशमलव पाँच प्रतिशत अपशिष्ट पदार्थ होता है, ठीक है। प्रश्न नंबर सत्रह, पादपों में जल एवं खनिजों के परिवहन को नामांकित चित्र द्वारा समझाइए। छात्रों, आपको इस प्रकार से यह चित्र दिखाई दे रहा होगा। इस चित्र को आप अपनी पुस्तक में बना लीजिएगा, ठीक है। अब करते हैं हम प्रोजेक्ट वन। स्टेथोस्कोप के मॉडल का निर्माण कीजिए एवं कक्षा में प्रदर्शित कीजिए। यहाँ पर आपको स्टेथोस्कोप का चित्र दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। इस प्रकार से आप अपनी पुस्तक में बना लीजिएगा। अगला प्रोजेक्ट करते हैं, प्रोजेक्ट दो। आपने देखा होगा कि किसी किसी व्यक्ति के सीने में अचानक तेज दर्द, जलन, घबराहट की तकलीफ होने लगती है। आप साथियों से चर्चा कर निष्कर्ष निकाल कर लिखें कि उसे क्या करना चाहिए। यह दिया है, किस अंग के विशेषज्ञ डॉक्टर के पास तत्काल जाना चाहिए? इसका उत्तर होगा हृदय रोग विशेषज्ञ के पास जाना चाहिए। कौन सी जांच करना उचित होगा? ECG, MRI, blood test, ultrasound test, ठीक है, ये जांच हमें ज़रूरी कराना होगी। क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए? ब्लड प्रेशर ठीक रहे, कोलेस्ट्रॉल नियंत्रण रहे, व्यायाम करें, योग व ध्यान करें। इस प्रकार से आप अपनी पुस्तक में ये उत्तर लिख सकते हो। छात्रों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ घंटी के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, जिससे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और छात्रों, यह वीडियो आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हो ताकि वह भी ये कार्य आसानी से कर सके। धन्यवाद छात्रों।